हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? iOS 17.2.1 और iOS 17.3 Beta 1 यूज़ कर रहा हूँ। क्या battery life, क्या परफॉर्मेंस, क्या नेटवर्क कनेक्टिविटी और क्या बैटरी ड्रेन का इशू मुझे देखने मिल रहा है या नहीं, तो जो भी डिटेल्स है इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो कंप्लीट इस वीडियो को देखिए, ज़रूर आपका सॉल्यूशन निकलने वाला है। सबसे पहले इसके अंदर मैं iOS 17.3 यूज़ कर रहा हूँ और ये दोनों फ़ोन के अंदर iOS 17.2.1 यूज़ कर रहा हूँ। क्या इसका परफॉर्मेंस, क्या battery life, क्या इसके अंदर मुझे प्रॉब्लम, हैंग, नेटवर्क कनेक्टिविटी देखने मिल रहा है। तो बहुत सारे यूजर्स जो है कमेंट्स कर रहे हैं भाई नेटवर्क कनेक्टिविटी के अंदर प्रॉब्लम आ रहे हैं और कमेंट्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा यूजर्स ने बताया। तो नेटवर्क कनेक्टिविटी का जो इशू है iOS 17.2.1 के अंदर देखने मिल रहा है। तो मैं दोनों फ़ोन के अंदर यूज़ कर रहा हूँ और दोनों फ़ोन के अंदर मैं जियो और एयरटेल भी यूज़ कर रहा हूँ, मुझे इस तरह का इशू देखने नहीं मिल रहा है और एयरटेल के अंदर भी मुझे देखने नहीं मिल रहा है। हालांकि मुझे देखने मिल रहा था iOS 17.1.1 के अंदर, 2 के अंदर थोड़ा बहुत देखने मिला था, लेकिन 2.1 के अंदर मुझे इस तरह का कुछ इशू देखने नहीं मिला। इसके अंदर अगर आप लोगों को देखने मिलता है, सबसे पहले इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स और जनरल, और इसके बाद नीचे आपको मिलता है ट्रांसफर रीसेट आईफोन। इस जगह पे जाके आप लोग रीसेट नेटवर्क सेटिंग कर लो। रीसेट नेटवर्क सेटिंग करने से जो नेटवर्क कनेक्टिविटी के अंदर बग होता है वो आपका सॉल्व हो जाता है और कनेक्टिविटी के अंदर इम्प्रूव देखने मिलेगा, कॉल परफॉर्मेंस के अंदर भी आपको इम्प्रूव देखने मिलेगा। अगर इससे भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो कभी-कभी यूज़ करने के टाइम पे फ्लाइट मोड करो, एक बार करके फ्लाइट मोड करके 10 से 15 सेकंड रखो, उसके बाद यूज़ कीजिए। इसके बाद भी इम्प्रूव देखने मिल सकता है। और इसके बाद भी अगर ये सॉल्व नहीं होता है तो आप एक बार आपका सिम को जो है ये सिम स्लॉट से निकालिए और दोबारा उस सिम को साफ करके लगाइए। अगर इसके बाद भी सॉल्व नहीं होता है तो आपका जो सिम है एक बार रिप्लेस कर लीजिए, क्योंकि स्टोर के अंदर जाएंगे तो पच्चीस रुपये लेगा एयरटेल का, आपको जो है रिप्लेस करके देगा और 10 से 15 मिनट या आधा घंटे के अंदर आपका जो है सिम चालू हो जाएगा। तो कुछ इशू नहीं, क्योंकि सिम रिप्लेस कर रहे हैं। ई सिम यूज़ कर रहा हूँ iPhone 15 के अंदर और iPhone 15 के अंदर एयरटेल है, तो इसके अंदर मुझे कुछ इशू नहीं आ रहे। और इसके बाद अगर बात करते हैं ऐप्स का, तो भाई ऐप्स सही से चल रहे हैं, चाहे बेटा हो चाहे स्टेबल हो, सही से ऐप्स चल रहे हैं। ऐप्स के अंदर ना तो मुझे लैग, हैंग, ना इस तरह का कुछ देखने मिल रहा है। अगर आप लोगों को देखने मिल रहा है, आप जाइए ऐप स्टोर के अंदर, ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद इस जगह पे आपका नाम के ऊपर टैप कीजिए और इस तरह से स्क्रॉल कीजिए, इसके नीचे अपडेट आ जाएगा। ये जितने भी अपडेट है इसको अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने से आपका जो फ़ोन के अंदर लैग, हैंग देखने मिल रहा है ऐप्स के अंदर, वो सॉल्व हो जाएगा। लेकिन इस जगह पे मेरे व्हाट्सअप के अंदर एक लैग देखने मिल रहा है, तो ये व्हाट्सअप का जो लैग मेरे एक फ़ोन के अंदर नहीं दूसरे फ़ोन के अंदर भी देखने मिल रहा है। तो ये व्हाट्सअप का जो लैग मुझे लगता है ये व्हाट्सअप का बग है। जब ये अपडेट व्हाट्सअप का आएगा तो ये सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि मेरे दूसरे फ़ोन के अंदर भी मुझे देखने मिला है। इस हिसाब से मैं बता रहा हूँ ये व्हाट्सअप का बग है। और इसके बाद अगर स्टोरेज की बात करें तो भाई स्टोरेज के अंदर बग बिल्कुल नहीं है। आईफोन स्टोरेज के अंदर जाएंगे तो इस जगह पे देख सकते हैं स्टोरेज Bug बिल्कुल नहीं है, iOS और सिस्टम डेटा जो है वो काफ़ी सही देखने मिल रहा है। अगर आप लोगों को देखने मिल रहे हैं तो एक बार रिबूट कर लीजिए। रिबूट करने के लिए आपका वॉल्यूम हाई, वॉल्यूम लो और पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। तब तक होल्ड करके रखना है जब तक आपका आईफोन स्विच ऑफ होके दोबारा एप्पल लोगो नज़र ना आए, तब तक आपको होल्ड करके रखना है। जैसे ये रिबूट मोड पे चला गया, अब ये एप्पल लोगो आएगा। जब ये एप्पल लोगो आएगा इसके बाद छोड़ना है। तो ये रिबूट होता है और रिबूट आपको जो है हफ्ते में एक बार तो करना ही चाहिए। इसके अंदर नेटवर्क कनेक्टिविटी, रैम जो थोड़े बहुत लैग हैंग देखने मिलता था ये बिल्कुल सॉल्व हो जाता है। तो हफ्ते के अंदर आपको रिबूट एक बार करना ही है ताकि आपका परफॉर्मेंस आपको ठीक देखने मिले। इसके बाद अगर नेटवर्क कनेक्टिविटी की बात करें, स्पीड की, तो स्पीड आपको सही देखने मिल जाएगा, मुझे भी देखने मिल रहा है। तो आपके सामने मैं इसको एक बार चेक कर लेता हूँ। तो इस जगह पे अभी स्पीड देख सकते हैं तीनों के अंदर, और 100 एमबीपीएस स्पीड है। तो तीनों के अंदर जो स्पीड आपको देखने मिलेगा, iPhone 15 pro max, iPhone 13, iPhone 15, तो तीनों के अंदर स्पीड के मामले में लगभग आपको सेम ही देखने मिल रहा है, चाहे इसका डाउनलोड स्पीड हो चाहे इसके अंदर अपलोड स्पीड हो। और इसके बाद अगर battery life की बात करें तो भाई battery life ऑलमोस्ट बैटरी अच्छा ही देखने मिल रहा है। और बहुत सारे यूजर्स जो है बैटरी को गलत कैलकुलेट करते हैं। बैटरी को सही तरीके से कैलकुलेट करने का जो तरीका है, जैसे आप जाएंगे बैटरी के अंदर तो इस जगह पे आपका बैटरी हेल्थ देखने मिलेगा, जो 10 डेज़ का बैटरी या 24 आवर्स का बैटरी। तो 24 आवर्स के अंदर बैटरी आपने चार्जिंग कितना परसेंट किया है और इसको यूज कितना देर तक किया। जैसे मैंने इसको चार्जिंग किया 91% और इसके बाद मैंने इसको यूज़ किया, यूज़ किया तो कितना देर तक यूज़ किया, क्योंकि मैं इसको शाम को ही चार्जिंग किया था तो मेरा जो है 10% या 20 पे आ गया था। उसके बाद मैं चार्जिंग पे लगाया, 91 होने के बाद मैं छोड़ दिया। अब ये 91% से लेके मैं कितना देर तक यूज़ करता हूँ, 10%, 20%, 30%। बैटरी को जो चार्जिंग करने का तरीका है वो आप 30% या 20 के ऊपर रखिए और 100 से नीचे रखिए। बैटरी बैकअप तो आपको ज़्यादा देखने मिलेगा, लेकिन बैटरी का लाइफ लॉन्ग आपको देखने मिल जाएगा। और इसके अंदर 10 डेज़ का मैं बैटरी चेक करता हूँ, जो मैंने इसको चार्जिंग कितना किया था और इस यूज कितना किया। जैसे iPhone 13 है, इसके अंदर ये जो बड़ा ग्राफ है इसको मैं चेक किया, इसके अंदर मैंने चार्जिंग किया था और यूज़ किया, तो मेरा जो iPhone 13 के अंदर स्क्रीन टाइम ऑन है सेवन आवर्स ट्वेंटी टू मिनट्स और इसके अंदर मैं ये एप्लीकेशन यूज़ किया, फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम वगैरह यूज़ किया। अगर आपका बैटरी ड्रेन होता है तो इस जगह पे पहले आप चेक कीजिए, आपका बैटरी स्टेटस चेक कीजिए, जो आपका बैटरी कौन सा ऐप्स ड्रेन कर रहा है। अगर इस जगह पे कुछ भी अगर आपका ऐप्स ड्रेन करता है तो इस जगह पे क्या करना है, उस ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है, उस ऐप्स को क्लिक करके देखना है जो मेरा कितना टाइम तक इसने यूज़ किया उसके बाद उस ऐप्स को एक बार किल कर सकते हैं, उस ऐप्स को एक बार अनइंस्टॉल करके दोबारा इंस्टॉल कीजिए तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को बैटरी से रिलेटिव, नेटवर्क से रिलेटिव कुछ भी अगर दिक्कत या प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने मिल रहा है तो आपका आईफोन को जो है इंस्टॉल कर लीजिए क्लीन install. क्लीन install करने के लिए आपके पास पीसी नहीं तो मैक होना चाहिए, तो पीसी नहीं तो मैक है तो इसको क्लीन install कर सकते हैं। पीसी है तो आईट्यून्स डाउनलोड करके उसके अंदर कर सकते हैं और मैक है तो फाइंडर के जरिए से। और ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर वीडियो है iOS 17 के ऊपर जो क्लीन install, यूट्यूब पे जाइए iOS 17 clean install मेरा नाम लिखिए, आपको वीडियो आ जाएगा, उस वीडियो को देख के क्लीन install कर सकते हैं। तो आपके फ़ोन के अंदर जो भी इशू है, जो प्रॉब्लम है, किस तरह से सॉल्व कर सकते हो मैं बताया। तो आपके फ़ोन के अंदर अगर इस तरह का दिक्कत है तो जाइए एक बार क्लीन install कर लीजिए, आपका फ़ोन सही हो जाएगा और सही तरीके से इसको यूज़ कर पाएंगे। और आपका बैकअप भी बना सकते हैं, बैकअप बना के रख सकते हैं, उसके बाद जो इसका बैकअप को भी रिस्टोर कर सकते हैं, आपका डेटा कोई भी लॉस नहीं होगा। तो iOS 17.2.1 और iOS 17.3 के अंदर जो परफॉर्मेंस, जो battery life, जो भी इशू था मैं इस वीडियो के अंदर कवर किया। आई होप इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। अगर इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.